एक ऐसा इंसान जो कि पिछले 70 सालों से एक सिलेंडर में बंद है मिलते हैं पॉल एलेक्जेंडर से एक्चुली 1952 में जब पॉल 6 साल के थे तब उनको पॉलियो के बिमारी हो गई थी जिस वज़े जुनके लंग्स ते काम करना बंद कर दिया था और उन्हें जिन्दा रखने के लिए अर्जेंटली एक सिलेंडर में उन्हें शिफ्ट कर दिया गया इस सिलेंडर में उन्हें रखा जाता है जो कि खुद सांस लेने के कैपेबल नहीं होते और ये सिलेंडर उनके लिए ऐसा आर्टिफिशल लंग्स काम करता है